Hello and welcome to MM Academy, मैं हूं shashank lakhera. नाउ देखो, बिल्कुल ठीक पढ़ रहे हो आप थंबनेल में कि पाकिस्तान जो है बर्बाद होने की कगार पे है। पाकिस्तान में ऑलरेडी ह्यूज इकोनॉमिक क्राइसिस है, पाकिस्तान में पेपर की शॉर्टेज है, इलेक्ट्रिसिटी की शॉर्टेज है, इसके अलावा आपको और भी चीज़ों की जो है शॉर्टेज देखने को मिलेगी। और देखो, पूरी जो इकोनॉमी का कॉन्सेप्ट है वो डिमांड और सप्लाई पे चलता है। प्रेजेंटली सप्लाई जो है पाकिस्तान में वो बहुत ज़्यादा कम है, इसके अलावा जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है। और देखो, ऑलरेडी पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है वो आपको देखने को मिलेगी। इसकी वजह से प्रेजेंटली पाकिस्तान जो है बहुत ही ह्यूज इकोनॉमिक क्राइसिस जो है फेस कर रहा है और ऐसे ही चलता रहा तो कुछ महीनों में पाकिस्तान जो है पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगा। और देखो, इस पे आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा, ये द फ्री प्रेस जर्नल का आर्टिकल है, Shortage of paper leads to text book crisis in Pakistan. मतलब पाकिस्तान में जो मिडिल क्लास के बच्चे हैं, इसके अलावा जो और भी स्टूडेंट्स हैं, उनको पढ़ने के लिए जो टेक्स्ट बुक है वो यहाँ पे अवेलेबल नहीं हो रही और हो भी रही हैं तो पेरेंट्स को बहुत ही हाई प्राइसेस जो है पे करने पड़ रहे हैं। पब्लिशर जो बुक सेलर एसोसिएशन है पाकिस्तान में, उन्होंने ऑलरेडी सरकार को वार्न कर दिया है कि पेपर का शॉर्टेज है और इसकी वजह से मिलियंस ऑफ स्टूडेंट जो पाकिस्तान में पढ़ रहे हैं उनको इस साल टेक्स्ट बुक जो है बिल्कुल भी प्रोवाइड नहीं कर पाएंगे। और सिर्फ इतना ही नहीं, पाकिस्तान ऑलरेडी जो है डीपर पावर क्राइसिस फेस कर रहा है। जो एलएनजी है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो चुकी है पाकिस्तान में। और देखो, मैं ये चीज़ नहीं कह रहा हूँ, पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ, उन्होंने खुद ही जो है ये स्टेटमेंट दी है कि आने वाले समय में पाकिस्तान को बहुत ही टफ टाइम जो है फेस करना पड़ सकता है। ये टाइम्स ऑफ इंडिया का आर्टिकल भी है। Pakistan will have to see tough times to end economic crisis, warn PM Shehbaz Sharif. Now Shehbaz Sharif जो कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने यहाँ पे इस चीज़ को कह दिया है कि पाकिस्तान को टफ टाइम जो है बिल्कुल यहाँ पे फेस करना पड़ेगा। जिस ना अब होगा क्या कि पाकिस्तान की आधे से ज़्यादा जो आबादी है वो यहाँ पे परेशान होगी। ऑलरेडी आपको पता होगा कि पाकिस्तान की स्थिति जो है वैसे ही यहाँ पे ख़राब है और अब पेपर का शॉर्टेज, जहाँ पे लोगों को टेक्स्ट बुक जो है अवेलेबल नहीं हो रही, स्कूल के स्टूडेंट को टेक्स्ट बुक जो है यहाँ पे नहीं मिलेंगी, तो आखिरकार पाकिस्तान की स्थिति क्या है और इकोनॉमिकली पाकिस्तान को कितना इम्पैक्ट होगा, काफ़ी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज तो कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको डाउनलोड करना होगा, फिर आपको साइन अप करना होगा। आप दो वीडियो लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा द एम एम अकेडमी डॉट इन ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी लॉगिन कर सकते हो। नाउ देखो हो क्या रहा है कि पाकिस्तान इकोनॉमिक क्राइसिस जो चल रहा है, अब पाकिस्तान की सरकार ने इकोनॉमिक क्राइसिस से निकलने के लिए बहुत ही बड़े लेवल पे टैक्सेस को जो है यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दिया। अब ऑब्वियस सी बात है कि टैक्स यहाँ पे बढ़ा दिया तो जो प्राइसेस है वो भी यहाँ पे बढ़ेंगी, तो पाकिस्तान में आपको बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन देखने को मिलेगा, मतलब पाकिस्तान में बहुत ही ज़्यादा महंगाई है। अब इसकी वजह से हो क्या रहा है कि एजुकेशन सेक्टर जो है उसको काफ़ी इफेक्ट पड़ रहा है। जो पब्लिशर है उन्होंने जो है यहाँ पे वार्निंग भी दे दी कि आने वाले समय में जो टेक्स्ट बुक की Shortage है वो जो है आपको यहाँ पे फेस करनी पड़ेगी, खासकर इस साल।
पेपर
इसके अलावा जो लोकल पेपर मैन्युफैक्चर हैं उन्होंने भी जो प्राइस है उसको यहाँ पे फिक्स करके नहीं रखा हुआ है, मतलब प्राइसेस जो है कभी यहाँ पे बढ़ा देते हैं और कभी यहाँ पे घटा देते हैं, लेकिन अभी सिर्फ आपको जो है प्राइसेस बढ़ते हुए नजर आएंगे। और अब पेपर की Shortage की वजह से पाकिस्तान में जो टेक्स्ट बुक है उनकी कमी जो है देखने को मिल रही है।
जैसे और
धीरे धीरे करके पाकिस्तान में इसका इफेक्ट जो है दिखना शुरू हो गया है। इसके अलावा पाकिस्तान के मार्केट में जो टेक्स्ट बुक है उनकी आपको अनअवेलेबिलिटी देखने को मिलेगी। और ये जो पूरा क्राइसिस है इस टाइम पे आया है जब एक नया सेशन जो है यहाँ पे शुरू हो रहा है। देखो आपको पता ही है कि अभी जो जुलाई से एक नया सेशन जो है यहाँ पे शुरू हो जाएगा और आपको पता ही होगा कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बाद अब जो है प्रॉपर स्कूल खोलना जो है यहाँ पे शुरू हुए हैं, लेकिन इसी समय पाकिस्तान में जो है एक मेजर क्राइसिस आपको देखने को मिल रहा है। और देखो ऐसे ही चलता रहा तो पाकिस्तान की स्थिति जो है मुश्किल से तीन चार महीनों में जो है पूरी यहाँ पे बर्बाद हो जाएगी। और देखो जो लोकल पेपर मैन्युफैक्चरर्स है ना वो कंसिस्टेंटली जो प्राइस है उसको यहाँ पे बढ़ा रहे हैं। अब लेकिन अब आप यहाँ पे ये बोल सकते हो कि पाकिस्तान की सरकार क्यों जो है यहाँ पे इतना टैक्स इंपोज कर रही है, क्यों जो है यहाँ पे ये टैक्स जो है यहाँ पे ले रहे हैं। देखो प्रेजेंटली पाकिस्तान के पास पैसों की बहुत ज़्यादा Shortage है, इनको लोन मिल नहीं रहा क्योंकि ये ऑलरेडी एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में है। मतलब सिंपली यहाँ पे पाकिस्तान पे ये आरोप है कि पाकिस्तान जो है टेररिज्म को यहाँ पे फंडिंग करता है, टेरर ग्रुप को यहाँ पे फंडिंग करता है, इस वजह से इनको एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में रखा हुआ है। अब पाकिस्तान को लोन कहीं से मिल नहीं रहा, अब इनको चाहिए है पैसे, तो ये क्या करेंगे, ये जो लोग हैं उनसे यहाँ पे पैसा वसूलेंगे, मतलब टैक्स जो है यहाँ पे बढ़ा रहे हैं तो टैक्स ज़्यादा आएगा तो पैसा जो है यहाँ पे इनके पास ज़्यादा आ जाएगा। लेकिन जो मैन्युफैक्चरर्स हैं जब यहाँ पे टैक्स ज़्यादा भरेंगे तो वो चीज़ों को भी जो है ज़्यादा दाम में यहाँ पे भेजेंगे, तो वही प्रॉब्लम जो है आज पाकिस्तान में आपको देखने को मिल रही है। प्रेजेंटली जो लोकल पेपर है उसकी जो प्राइस है वो आपको दो सौ परसेंट बढ़ती हुई नजर आएगी। इसके अलावा इसकी जो क्वालिटी है अगर आप फॉरेन मैन्युफैक्चर्ड पेपर से कंपेयर करोगे तो वो आपको बहुत ही बेकार देखने को मिलेगी, मतलब उतनी अच्छी क्वालिटी है नहीं और पैसे जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पे भरने पड़ रहे हैं। तो लोकल मैन्युफैक्चर जो है वो यहाँ पे यही कह रहे हैं कि पाकिस्तान की सरकार ने जिस तरीके से टैक्स जो है यहाँ पे इम्पोज किए हैं उसका एक ह्यूज इंपैक्ट जो है पाकिस्तान की इकोनॉमी में देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर आप हर हफ्ते देखोगे तो हर हफ्ते जो है पाँच से आठ रुपए पर केजी जो लोकल पेपर है वो जो है यहाँ पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और अगर सरकार ने कोई भी यहाँ पे स्टेप नहीं लिया ना तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनको जो है किताब यहाँ पे बिल्कुल नहीं मिलेगी, और देखो अगर मिलेगी भी तो उसका प्राइसेस जो है वो डबल ट्रिपल जो है पे करना पड़ सकता है। और देखो ऑलरेडी जिस तरीके से टेक्स्ट बुक की Shortage है तो पेरेंट्स जो हैं उनको बहुत ही हाई लेवल का अमाउंट जो है पे करना पड़ रहा है जिससे वो यहाँ पे किताबों को खरीद पाएं। लेकिन अब आप यहाँ पे ये बोल सकते हो कि ठीक है पाकिस्तान में पेपर की Shortage है, लेकिन पाकिस्तान जो है बाहर से यहाँ पे इंपोर्ट कर सकता है। लेकिन देखो जो इंपोर्ट यहाँ पे करेंगे ना उस पर पाकिस्तान की सरकार ने बहुत ही ज़्यादा टैक्स जो है इम्पोज करके रखा हुआ है। तो इसकी वजह से पेपर की जो प्राइस है वो ऑलरेडी यहाँ पे बढ़ रही है। दूसरी तरफ अगर आप देखोगे जो इम्पोर्टेड पेपर्स है उन पर टैक्सेशन जो है काफ़ी हैवी इम्पोज किए गए हैं। इसके अलावा जो लोकल पेपर मिल्स हैं वो प्रॉपरली जो है यहाँ पे प्रोड्यूस नहीं कर पा रही, मतलब जितना चाहिए उतना पेपर जो है यहाँ पे प्रोड्यूस नहीं कर पा रही हैं। इसकी वजह से जो पाकिस्तान की डिमांड है उसको जो है फुलफिल नहीं किया जा पा रहा है ना। अब ये बात तो हो गई पेपर शॉर्टेज की, लेकिन वहीं अगर आप दूसरी तरफ देखोगे तो पाकिस्तान में आपको पावर क्राइसिस भी जो है देखने को मिलेगा। वो क्या रहा है कि यहाँ पे एलएनजी का जो टेंडर है वो जो है पाकिस्तान यहाँ पे कंप्लीट नहीं कर पाया। इसकी वजह से फ्यूल जो है प्रॉपर यहाँ पे ये परचेज नहीं कर पा रहे और इलेक्ट्रिसिटी की जो है शॉर्टेज है। और इस गर्मी के मौसम में अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान के कई जगहों पे इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज जो है हमको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा पाकिस्तान की सरकार ने तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप ले लिया। पाकिस्तान की सरकार ने यहाँ पे ये कहा एनर्जी कंजर्वेशन को लेके, मतलब ये जो एनर्जी को जो है यहाँ पे बचा पाए, मतलब इलेक्ट्रिसिटी को यहाँ पे बचा पाए, तो इन्होंने क्या किया, वर्किंग आवर्स को जो है यहाँ पे कम कर दिए। पब्लिक सर्वेंट जो कि गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं वहाँ पे वर्किंग आवर्स को जो है कम कर दिए, मतलब जो लोग हैं वो यहाँ पे कम समय पे काम करेंगे तो जो ऑफिस जो है पाँच बजे यहाँ पे बंद होता है वो तीन ही बजे यहाँ पे बंद हो रहा है। अब इससे होगा कि दो घंटे जो यहाँ पे ना बिजली यहाँ पे बचेगी। वहीं शॉपिंग मॉल्स, फैक्ट्रीज को जो यहाँ पे ऑर्डर दे दिया गया है कि ये जो है जल्द से जल्द अपनी फैक्ट्रीज को जो यहाँ पे बंद करेंगे, मत-, मतलब ज़्यादा देर तक मॉल और फैक्ट्रीज जो है ऊपर नहीं रहेंगी। और मेनली कराची में कई सारे मॉल्स, कई सारी फैक्ट्रीज जो हैं उनको काफ़ी ह्यूज जो है इम्पैक्ट पड़ रहा है। और देखो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर ऐसे ही चलता रहा ना तो आने वाले समय में मुश्किल से तीन महीने के अंदर पाकिस्तान जो है पूरी तरीके से यहाँ पे कोलैप्स हो जाएगा। तो एट लास्ट अब मैं आपसे यहाँ पे जानना चाहूंगा कि आपको क्या लगता है, आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।